हलो फ्रेंज चै माता दी कैसे हैं आप सब दोस्तों मंगलवार है और मंगलवार के दिन बाबा हनुमान बेडा पार लगाते हैं हम हमेशा क्या गाते हैं आज मंगलवार है बाला जी का वार है सचे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेडा पार है दोस्तों बोलिए बाबा हनुमा दोस्तों बजरंग बली हमेशा बेडा पार लगाने वाले माने गए है और बहुत ही खुबसूरत सयोग में इस वर आ गई है एकादसी वो भी देव उठने एकादसी है दोस्तों और माना जाता है हनुमान जी के जो चार-पांच आपको में चमतकारिक उपाई बता रही हो दो चमतकारिक उपाई है और उसके बाद में आपको बताऊंगे अगर शादी विवाह में अरचने आ रही है तो फिर कल किस तरह से उसका भी उपाई किया जा सकता है दोस्तों तुलसी एकादसी है तुलसी विवाह करना है रामभक्त हनुमान जी चमतकारिक सफलता देने वाले देवता माने गए हैं दोस्तों कलियूगी देव है और ये देवता को आप सच्छे दिल से अगर एक बार आप मना लेते हैं दोस्तों तो मेरे बाबा हनुमान दोड़े दोड़े चले आते हैं दोस्तों मंगलवार या शनीवार के दिन हमेशा में कहती हूँ हनुमान जी को चोला चड़ाना चाहिए, चोला चड़ाना बड़ा ही सिंपल होता है, थोड़े से सिंदूर में दो चार बून चमेली के तेल डाल करके अगर आप बाबा हनुमान को चड़ा दें, आप देखेंगे कैसे वो बंबं हो जाते हैं, और आपके जीवन की सभी प्रकार के कश्टों को हरके आपको माला माल करते हैं, दोस्तों साथ ही साथ जो उपाई आज में बताने जारी हो, हर प्रकार के अनिष्ट को दूर करते हैं, दोस्तों आपको करना है कल एक छोटा सा उपाई पीपल के वरिक्ष की जड़ में तेल का दीपक जला देना है, रात की समय कल रात को य जीवन के सारे कलेश आदी मिठ जाते हैं, अगर आपके जीवन में बिजनेस रूपी, किसी भी जॉब संबंदी समस्याइं आ रही है, तो वो सभी इससे दूर हो जाते हैं, दोस्तों हनुमान जी का दिन है, मंगल बार है, और ऐसे में हनुमान बाबा सारे कष्टों को पार ल नहीं सोचना है, एक छोटा सा सिक्का लेना है, और कल आपके घर की सारी नेगिटिव अनरजी गायब हो जाने वाली है, दोस्तों बहुत ही खुबसूरत एकादिशी है, मंगल बार का दिन है, और कल रात नौ बजी के बाद एक छोटा सा उपाय आपको करना है, एक कोईन ल ले जाएं, उस पे तिलक और चावल करें, इसके बाद उस सिक्के को आप अपने सिर के उपर से घुमा कर अपनी चछत पे जाके या अपनी बालकनी में जाके, किसी भी खाली लैंड में या किसी मंदर में जाकर के अपने सिर के उपर से उसको पीछे फैक देना है, दोस्तो आप देखेंगे आपके घर के जितनी भी नेगटिव एनरजी है उसी सिक्के के साथ चली जाती है अगर आप कहीं स्नान करने जाने वाले हैं तो आप ये उपाय को आप किसी समुद्र या तलाब में भी कर सकते हैं दोस्तों आज मैं आपको एक छोटी सी बात बता दू ये धन लाब की आपके जीवन में इस्थितियां बन रही है किन्तु फिर भी धन लाब नहीं मिल रहा है तो मंगलवार का दिन है एकादिशी का दिन है दोस्तों गोपी चंदन अगर मार्केट में आपको मिल जाए किसी भी पुजा शॉप में तो इसकी नौ टिकियां ले करके क केले के व्रिक्ष पे आपको टांग देनी है ध्यान रहे दोस्तों यह जो चंदन है यह पीले धागे से आपको बांध करके ही आपको केले के व्रिक्ष पे टांग देना है या फिर आप दूसरा उपाई भी कर सकते एक नारियल पर थोड़ा सा सिंदूर ले ले अगर आपक करके पूजन करें और हनमान जी के मंदिर में जाकर गुर्चने के साथ भोग लगा करके वहाँ चड़ा दें उस नारियल को वापस नहीं लेकर के आना है और गुर्चना थोड़ा सा वहाँ पर सभी जितने उपस्थिजन है उनको खिलाएं अगर कोई बंदर है तो उसको प्र उशाद के रूप में ले आएं रात में आप एक काम कर लेते हैं रात को नौ बजी के बाद यह उपाए करना है दोस्तों कच्छी घानी का तेल यानि की सरसो के तेल में एक दिया जला ले उसमें दो लॉंग आप डाल ले और डाल करके एक आप वो दीप को हनुमान जी के सा गुना तकला की कोई भी आरती चो आपको आती हनुमान जी की वो आप कर ले दोस्तों आपके घर पे अगर बिना बात के संकट आ रहे हैं मुसीबते से पर मुसीबते आ रहे हैं आप चाहा करकी भी उनको दूर नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों बहुत ही कुबसूरत एकादसी आई है इससे संकट तो दूर होगा ही साथ ही माना जाते है अचूक धन की प्राप्ती भी होती है दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ कि लड़कियों के विवाह के लिए अगर शादी में रुकावटे आ रही है तो देव उतनी एकादसी को दोस्तों जरूर करना है आपको चमतकारी उपाए और देखेंगे आप जल्दी बजेगी शेहनाई दोस्तों जो भी मनुष्य इस दिन भगवान विश्नु का अभिवादन करते हैं समस्त दुखों से मुक्त हो करके जनम मरंद के चक्र से मुक्त हो जाते हैं दोस्तों कार्तिक एकादसी को यानी की आपकी 31 पर्स्ट ऑक्टूबर 2017 को देव उठानी एकादसी हम मनाने जा रहे हैं दोस्तों और ब्रम वेवर्त पुरान के नुसार आशार शुक्लिकी एकादसी को भगवान विश्नु ने शंकासुर नामक राक्षस को मार कर भारी थकावट से शेहन करकार्तिक शुक्रिक अदिशी क जागे थे दोस्तों इसके बाद ही सभी मांगलिक विवाहकार या आदी आरंभ होने का विदान है लेकिन इस साल वो भी नहीं हो रहा है दोस्तों यह मैं बताऊंगी आपको अगले वीडियो में लेकिन अभी फिलहाल में बता दूं आपको कौन-कौन से उपाय करने है नही तो फिर कनफ्यूजन हो जाएगा दोस्तों इस दीपोटसप के बाद 11 दिन आने वाली इस एकादिसी को प्रबोधनी एकादशी मानते है और श्री हरी कृपा के अनुसार दोस्तों शांती प्रदाता संतती दायक यानि बाल बच्चे की सुख के लिए उनके अगर संतान किस को नई आ रही है तो उनके लिए वुद्धिमान बनने के लिए इस वरत को करना जरूरी होता है विश्नु पुरान के अनुसार अगर किसी भी कारण से चाहे लोब हो या मोह हो उससे वशिभूत हो करके मनुष्य एकादशी तिति को भगवान विश्नु का भिवंदन करते ह तो समस्त दुखों से मुक्त होकर जनम मरंग के चक्र से मुक्त हो जाते हैं दोस्तों माना जाता है ऐसा भी माना जाते है जो लोग एकादशी का वरत या स्तुति नहीं करते हैं हमारे वैश्नव धरम में की नरक का भागी होता है वो मनुश्य दोस्तों अगर आपको भी सु करनी है विश्नु सहस्र नाम का पाठ करें शाली ग्राम जीवत तुलसी महिमा का पाठ करें वरत रखें और शाम के समय तुलसी पूजन करें दीप दान करें सुबर देव उठाएं मैंने बहुत सारे वीडियो इस बाठ दिये हैं आपको देव उठाने एकाठ सी के दोस्तों तो आप लोग सुबर सुबर अपने घर पे एक छोटा सा फंक्शन करके देव उठाएं और दोस्तों पद्म पुरान के अनुसार कार्तिक मह में शुकल में देर हो रही है तो तुलसी विवा का संकल्प ले और उसको संपुर्ण करने से मनुष्य सुखी संब्रिद होता है साथ ही साथ विवा में जो भी बालक के या बालिखा के विवा में अरचने आ रही है वो सभी इस बार दूर हो जाते हैं जो भी विवा योग ये जिन कालिग्राम का विवा कराएं अपने घर में और बच्चे के हाथ से करवाएं इससे सभी प्रकार के मांगलिक दोश का परिहार होता है और अगर दोस्तों इस तरह से कोई भी कन्या या पुत्र आपका विवा करवाता है तो माना जाता है छे मेने के अंदर ही अंदर उसके इस विभा का संकल्प तीन महा पहले ले लेना चाहिए और उसके पौधे को रोजाना सीचना चाहिए पूझा करनी चाहिए उसके बाद ही उस दिन कण्यादान किया जाता है दोस्तों एक से एक उपाय है तुलसी एकादसी के बहुत ही खुबशूरत दिन है देव उठनी एकादसी है दोस्तों और शाम के समय आपको गाय के घी का दीपक लगा करके आपको ओम नमो भगवते वासु देवा इस मंत्र के जबते वे 108 परिक्रमा जरूर करनी है और जो भी मनुश्य सुभे सुभे उठकर के ब्रह्म मुहर्त में पवित्र नदी में स्नान करता है या अपने घर में थोड़े सी तुलसी के पत्ते डाल करके स्नान करता है माना जाता है उन सभी के जीवन के सारे कलेश पाप आदी नश्रो जाते हैं ध्यान रखें दोस्तों तुलसी का पत्ते आपको नहीं तोड़ना है दोस्तों जब मैं आज कह रही हूँ मतलब कि एकाजसी के दिन करना है ये उपाए इसमें तुलसी के पत्ते अवश्य डालने है खीर में और फिर भगवान विश्नू इससे को भोग लगाए और परवार सहित इसको आप लोग सभी प्रशाद की तरह ग्रहन करें दोस्तों ये उपाए करने से धन संबंदी परेशानिया धीरे धीरे खत्म होने लग जाएंगी दोस्तों विश्नू बाबा को हम क्या कहते है पितांबर धारी भी कहते है जिसका अर्थ है पीले रंग के वस्त्र धारन करने वाला जो भी व्यक्ति देव उठाने एकाजसी के दिन पीले रंग के कपड़े, पीले रंग के फल, पीला अनाज पहले भगवान श्री विश्नू को अर्पन करते हैं और इसके बार ये सभी वस्त्र गरीबों को और जरूरत मंदों को दान कर देते हैं ऐसा करने से भगवान श्री विश्नू प्रसंद न हो जाते हैं और सद शुरू करके ऐसा वो हर ब्रिस्पती बार को हर थर्सडे को विश्नु भगवान का दूद और केसर से अगर आपकी पॉकेट अलाओ नहीं करती है केसर तो थोड़ी सी हल्दी डाले और उससे फिर विश्नु भगवान का अभिशेक करें और फिर उसको जिसकी शादी नहीं हो और उस बच्चे को अगर पिलाया जाए तो माना जाता है छे मेने के अंदर-अंदर शादी के योग बन जाते हैं दोस्तों इससे माता लक्षमी भी प्रसन्न होती है और मनुश्री के अगर कोई जॉब रिलेटेट कोई करियर संबंदी भी अगर प्रॉब्लम्स होती है वो जरूर चड़ाना चाहिए और शाम को दीपक लगाना है एक सो आठ परिक्रमा करनी है ओम नमो भगवते वासु देवाई ऐसा बोलते हुए ऐसा करने से बहुत जल्दी कर्च से मुक्त होने लगेंगे जिस किसी व्यक्ति को भी धन संबंदित दूसरी परेशानिया है वो अ उम लिंग एंग क्लिंग श्री फिर से बोलू ओम लिंग एंग क्लिंग श्री ऐसा बोल करके आपको पांच माला का चप करना है दोस्तों यदि देव उत्थानी इतकाजसी वाले दिन दक्षिनावर्ति शंक में जल भरके भगवान शी विष्णू वा माता लक्ष्मी का भी कुछ रुपे आप कमाल का उपाय, कल आप लक्ष्मी पूझन भी करें माता विष्नु भगवान के साथ और कुछ पैसे जनोंने दिवाली पे अगर नहीं रखे आपने थोड़े से पैसे और तो कुछ रुपे चांदी का सिक्षा आप पूझन में चड़ाएं उसकी भी पंच त्रफस टोज् jet हमेशा बर्कत रहेगी। कभी भी ऄपका पर्स खाली नहीं रहेगा। कही न कहीं से। पैसा उसमें सदा बना रहेगा। दोस्तों यदि सारी महनत करने के बाद भी आपकी आमधनी में बड़ोतरी नहीं हो रही है। नौकरी में प्रोमोशन नहीं हो रहा है, तो देव उठानी काजसी बहुत ही कुपसूरत समय है, दोस्तों, साथ कन्याओं को आप अपने घर पर भोजन कराएं, विशेश रूप से भगवान विश्नु को भोग लगा करके खीर खिलाएं, ऐसा करने से भी मनुश्य की सारी समस दूर हो जाती है, दोस्तों, एक से एक उपाय है, बहुत सारे मैंने आपको उपाय बताएं, लेकिन आपको सारे नहीं करने है, कोई भी एक करें, या एक से अधिक करें, कम से कम हनुमान जी का एक उपाय आपको करना है, और एक उपाय आप विश्नु भगवान का करें, और एक आपको और उपाई बता देती हूं दोस्तों अगर किसी किसी के काम में बहुत सारे अटकाव आते हैं कोई भी काम आप करने जाए मुसीबत आती है काम अटक जाते हैं तो ऐसे में दोस्तों एक नारियल और थोड़े से बदाम दो-चार बदाम ही ले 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 भगवान अग्या चक्र पर अपने फोरहेड के सेंटर में तिलक करें और उसके बाद उस नारियल को वही पर फोड़ के उसका जल थोड़ा सा अपने शरीर पर डाल ले और थोड़ा सा प्रशाद के रूप में जितने वहां पर मौजूद लोग है उन सभी को दे दे इसके बाद वो आप घर ले आए प्रसाद स्वरूप सभी लोगों में बाटे दोस्तों आप देखेंगे आपके जितने अटकेवे काम है सबकी बाधाई खुल जाएगी और आपके सारे काम आगे फटा फट बनने लगेंगे दोस्तों कर लीजिए यो पाई किसी भी तरह के क्वेशन्स हो प्लीज मुझे वीडियो के नीचे लिखे जरूर पूछ ले और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियो से कनेक्टेज रहें लव यौल फ्रेंद्स टेक केर चै माता दी और बम बम भुले नात की थरी की पड़रानी नहो नहो तुलसा महरानी नहो नहो धन्य तुलसा पूरण तप कीना थरी की पड़रानी नहो नहो धन्य तुलसा महरानी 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 नहो धन्य तुलसा महरानी चापन भोग छती साव्यंजन चापन भोग छती साव्यंजन आर्विन कुनसा प्रभु पेकन मानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो अरिकी अड़ानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो शीव ब्रह्मादि और सनकादिक शीव ब्रह्मादि और सनकादिक शीव ग्रह्मादि और सनकादिक बोजत फिरत महामो निज्यानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो सब जन मिल मैया तेरो गुण गावे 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 आई भाति दान दीज्ये महादानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो सरी की पतरानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो सरी की पतरानी नमो नमो कुलसा महरानी नमो नमो सरी की पतरानी नमो नमो कर दो